Hello everyone, welcome back. आपने अक्सर ये सुना होगा कि रोहित शर्मा का एवरेज इतना है, विराट कोहली का एवरेज इतना है, मैं मार्क्स जो आते हैं उसका एवरेज कितना है, हमारी गाड़ी जो है एवरेज देती है वो कितना है। तो ये आखिर एवरेज क्या है, यानी कि एवरेज मतलब औसत क्या होता है। तो ये वो सवाल है जो अधिकतर एग्जाम में पूछा जाता है, चाहे आप स्कूल हो, कॉलेज हो या फिर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम दे रहे हो। तो आइए आज इस वीडियो में समझते हैं कि एवरेज क्या है, उसकी थ्योरी देखेंगे, उसके न्यूमेरिकल्स देखेंगे, ताकि आपको कोई डाउट ना रहे कि एवरेज का मतलब क्या होता है। तो एवरेज मतलब होता है कि सेम काइंड की जो क्वांटिटी होती है उनको अगर हम जोड़ दें और उनके जो नंबर्स हैं उसको डिवाइड कर दें तो जो हमको वैल्यू मिलेगी हम उसको एवरेज कहते हैं। आइए इस बात को हम समझते हैं। यानी कि यदि हम कहें कि जो वैल्यूज़ हैं वो वैल्यूज़ हैं X one, X two, X three. यदि किसी ने कहा ये तीन वैल्यूज़ हैं इनका आपको एवरेज करना है, तो देखिए कितने X one, X two, X three, तो यहाँ पर हमको क्या कर लिख देना है, X one plus X two plus X three. और ये कितने हैं, सपोज करिए ये वन से स्टार्ट होके जो नंबर्स हैं वो एन तक गए हैं, तो हमने इसको जब डिवाइड कर दिया एन से तो ये हमें जो मिला वो कहलाएगा हमारा एवरेज। तो इसी को हम एवरेज कहते हैं कि जो वैल्यूज़ हैं उनके जोड़ कर दिया और उनकी जो कितनी वैल्यूज़ थी उनको हमने इससे डिवाइड कर दिया, तो जो हमको मिलता है वो कहलाता है एवरेज। अब ये एवरेज जो होते हैं वो दो टाइप के होते हैं, तो आइए हम देखते हैं कि कौन-कौन से एवरेज होते हैं। तो ये एवरेज जो होते हैं वो दो टाइप के होते हैं, जिसको कि एक को हम बोलते हैं सिंपल एवरेज और एक को बोलते हैं हम वेटेड एवरेज। तो सिंपल एवरेज क्या होते हैं, सिंपल एवरेज में अगर हम सिर्फ वैल्यूज़ ले रहे हैं और उसको हम डिवाइड बाय उनके नंबर करते हैं, जैसे कि अभी अपने एग्जांपल में देखा था, तो वो कहलाता है सिंपल एवरेज। लेकिन यदि वो एवरेज में उसकी फ्रीक्वेंसी कितनी बार हुई है, अगर वो होता है और उसको नंबर डिवाइड करते हैं तो कहलाता है वेटेड एवरेज। अभी हम दोनों टाइप के एवरेज के एग्जाम्पल भी देखेंगे तो आपको पूरा क्लियर हो जाएगा। तो सबसे पहले हम देखते हैं सिंपल एवरेज के बारे में। देखिए सिंपल एवरेज में यह है कि सपोज करिए एग्जाम्पल लेते हैं कि चार मजदूर है, फोर लेबर्स हैं, और उनकी जो, जो उनका जो मेहनताना है, रोजंदाना है, या उनकी जो मजदूरी है, उनकी मजदूरी कुछ इस टाइप से है कि एक की चालीस है, एक की पचास है, एक की साठ है, एक की सत्तर है। तो चार मजदूर है, उनकी मजदूरी जो है चालीस, पचास, साठ, सत्तर है। तो अब बताइए कि इसका सिंपल एवरेज या एवरेज, सिंपल एवरेज बोले या एवरेज बोले, एक ही बात होती है, कितना होगा। तो जैसे मैंने अभी आपको बताया था कि इन दोनों सबका क्या होगा, समेशन हो जाएगा और इनके नंबर से इसको डिवाइड कर देंगे। तो ये फोर्टी, अगर हम इसका एवरेज निकालें तो ये forty plus fifty plus sixty plus seventy, ये कितना हुआ, उसको जोड़ लेंगे हम, और कितने नंबर है, वन टू थ्री फोर, इसको इससे डिवाइड कर लेंगे। तो ये कितनी वैल्यूज आ रही हैं वो हम देखते हैं।
चालीस और पचास नब्बे, नब्बे और डेढ़ सौ, डेढ़ सौ और ये सात सत्तर मतलब दो सौ बीस। अब दो सौ बीस को हमने डिवाइड किया फोर से, तो कितनी वैल्यू आई, ये फाइव टाइम्स गया, ये फाइव टाइम गया। यानी कि हम इसका बोल सकते हैं कि इन चार लेबर का जो एवरेज इनकम है, जो उनकी मजदूरी है, वो हम बोल सकते हैं कि पचपन रुपये हुआ। तो ये कहलाता है हमारा सिंपल एवरेज। अब अपन देख लेते हैं वेटेड एवरेज। अब अपन देखते हैं वेटेड एवरेज। वेटेड एवरेज में मतलब अब ये कहा जा रहा है कि ये जो चालीस रुपये कमाने वाले मजदूर हैं, ये मजदूर हैं पाँच, ये पचास रुपये कमाने वाले मजदूर हैं तीन, ये जो साठ रुपये कमाने वाले मजदूर हैं ये तीन समझ लें, और सेवेंटी रुपये जो कमाने वाले हैं ये कितने हो गए, दो हो गए। तो यानी ये हमारी जो हो गई एक्स हो गई, और ये हमारा जो हो गया वो हमारा फ्रीक्वेंसी हुआ। तो ये इसको हम बोलते हैं वेट। वेट मतलब हमने इसको ये बताया कि ये जो वैल्यू है वो कितनी बार है। तो जब इस टाइप के वेटेड एवरेज निकालना है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर एफ एक्स करेंगे, यानी कि इस वैल्यू और इस वैल्यू को आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे। तो इसका तो टू हंड्रेड हो जाएगा, इसका वन फिफ्टी हो जाएगा, इसका सिक्सटी तो वन एट्टी हो जाएगा, और सेवन टू इसका हो जाएगा वन फोर्टी। अब अपन को क्या करना है, इनका समेशन करना है, यानी कि समेशन ऑफ एफ एक्स। तो कितना हो रहा है, जीरो जीरो जीरो, यहाँ पे देखिए फाइव आठ थर्टीन और थर्टीन और फोर सेवेंटी, एक बचा तो दो तीन चार पाँच और एक छः। तो ये जो फोर एक्स आया ये हमारा सिक्स हुआ। अब हमको चूंकि एन निकालना है तो हम एक कैसे निकालेंगे, इसका हम समेशन कर लेते हैं, समेशन ऑफ एफ, यानी ये हमारी फ्रीक्वेंसी है, तो थ्री थ्री टू, यानी कि ये हो गया हमारा थर्टीन। ठीक है, अब हमें क्या करना है, जो फॉर्मूला वेटेड एवरेज का होता है वो ये होता है कि समेशन ऑफ, अगर हम इसका वेटेड एवरेज का फॉर्मूला निकालेंगे तो फॉर्मूला होगा summation of F X upon summation of F. अब ये एफ को कई बार क्या बोल देते हैं, एन भी बोल सकते हैं हम। तो हम यहाँ पे ये लिख लें समेशन ऑफ एफ या एन कर लें, एक ही बात होती है, कोई दिक्कत नहीं है। तो समेशन ऑफ एफ भी आप लिख सकते हैं। अभी आपको क्या करना है, इन दोनों का सिर्फ डिवाइड करना है। अब हम यहाँ इसका डिवाइड करके देख लेते हैं। तो इस तरफ मैं आपको बता देता हूँ, एक्स एवरेज जो कि है वेटेड एवरेज जो कि अभी अपन देख रहे हैं, तो सिक्स सेवेंटी इसका एफ एक्स है और जो एक्स है वो थर्टीन है। अब थर्टीन से कितनी बार गया, ये थर्टीन से हमारा करीब फाइव टाइम्स गया, टू ट्वेंटी, तो ये वन हुआ, सेवन, तो ये फाइव हुआ। तो मतलब इसका जो वेटेड एवरेज हुआ वो fifty one point fifty one point five हुआ, यानी कि एक एवरेज जो थर्टीन जो मजदूर हैं, टोटल मजदूर हैं, उनको एक एवरेज जो उनकी मजदूरी है वो कितनी हुए fifty one point five. तो इस तरीके से हमने देखा कि एवरेज का कॉन्सेप्ट क्या होता है। उसी के साथ साथ हमने दो टाइप के एवरेज भी देखे। पहला तो सिंपल एवरेज, जिसको नॉर्मली एवरेज बोला जाता है, जिसमें जो वैल्यूज़ होती हैं सिर्फ उनको हम जोड़ देते हैं और कितनी वैल्यूज़ था उससे उसको डिवाइड कर देते हैं। उसी तरीके से जो दूसरा है वो है वेटेड एवरेज। वेटेड एवरेज में ये होता है कि कोई वैल्यू है तो उसकी फ्रिक्वेंसी कितनी है, तो उसको इस तरीके से हम सॉल्व करते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि AverageAusat का वीडियो आपको अच्छे समझ में आएगा, उसका कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा। यदि फिर भी अगर आपको कोई डाउट है, यदि आप कोई और सम पूछना चाहते हैं एवरेज के बारे में, तो नीचे कमेंट में लिखिए, मैं उस पर एक वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। मिलते हैं अगले किसी वीडियो में जिसमें हम देखेंगे एक मैथ्स का एक नया कोई कॉन्सेप्ट। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, मेरे वीडियो को लाइक करें।